Hello everyone, welcome back to our channel. तो जो आज की मैं वीडियो लेके आई हूँ वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, क्योंकि आज की रिक्रूटमेंट में मैं आपके लिए private jobs लेके आई हूँ। private jobs का काफ़ी ज़्यादा बम्पर वैकेंसीज लेके आई हूँ। आपको मैं एक वेबसाइट भी बताऊंगी, इस वेबसाइट का लिंक भी बताऊंगी और जितनी भी जॉब्स प्राइवेटली निकली हुई हैं वो मैं आपको सब चीज़ें बताऊंगी। अगर आप एक civil engineer हो, आप अगर आप जॉब की सर्च में हो, अगर आप सिंपली एक इंजीनियर हो, चाहे नो मैटर आप मैकेनिकल हो, इलेक्ट्रिकल हो, कोई भी हो, तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। इस वीडियो को लास्ट तक देखो, I can guarantee कि आपको अपनी जॉब के लिए कुछ ना कुछ ज़रूर मिल जाएगा। आपको अपनी एलिजिबिलिटी के अकॉर्डिंगली एक ना एक जॉब सर्च हो जाएगी। तो मैं बात करती हूँ बिना टाइम वेस्ट करे इस वीडियो के ऊपर हम जल्दी जल्दी आ जाते हैं। तो ये जो रिक्रूटमेंट्स हैं, नंबर ऑफ वैकेंसीज़ हैं, मैं दिखा देती हूँ आपको जो निकली हुई हैं। रिलायंस जियो इन्फोकॉम की तरफ से निकली हुई हैं, जिसके लिए बी ई सिविल चाहिए आपको। इन डिटेलिंग पे नहीं मैं जाऊंगी मैं, मैं आपको ओवरव्यू दे रही हूँ हर एक जॉब का। हर एक जॉब के बारे में आपको डिटेल में नहीं बताऊंगी, आप डिटेल में खुद इनके बारे में चेक कर सकते हो। और अगर आपको चाहिए कि मैं आपको हर एक जॉब के बारे में डिटेल में बताऊँ तो मेरे को कमेंट सेक्शन में बता दीजिए, मैं एक नई वीडियो लेके आऊँगी हर एक जॉब की डिटेलिंग में। तो अदरवाइज़ मैं इस वेबसाइट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में तो दे ही रही हूँ। आप हर एक वेबसाइट के, आप वेबसाइट के लिंक पे जाके हर एक जॉब की जो स्पेसिफिकेशन है, डिटेलिंग है, उस पर जा सकते हो। तो ये जो रिक्रूटमेंट है, पहली जो है वो रिलायंस जियो इन्फोकॉम की तरफ से, जिसके लिए इनको बी ई सिविल चाहिए। Next J S J V N limited recruitment की तरफ से है, इनको full time degree in engineering diploma चाहिए। अगर मैं जो डिस्क्रिप्शन है जॉब का तो इनको ग्रेजुएट अप्रेंटिस चाहिए। नेक्स्ट रोहन बिल्डर्स रिक्रूटमेंट है निकली हुई है, इनको प्लानिंग इंजीनियर की रिक्रूटमेंट चाहिए। नेक्स्ट ऑयल इंडिया लिमिटेड की रिक्रूटमेंट है, जो इनको इनको अगर मैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करूँ तो इनको बीई और बी टेक सिविल इंजीनियरिंग में अगर आपके पास है तो आप इस रिक्रूटमेंट के लिए अप्लाई कर सकते हो। इसके लिए जो आपका डिस्क्रिप्शन रहेगा, जॉब डिटेल्स रहेंगी, वो civil engineer on contract basis. अगर आप कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे अगर आप कहीं पे लगना चाहते हो तो आपके लिए ये भी वैकेंसी काफ़ी अच्छी है। नेक्स्ट जो प्राइवेट जॉब है वो है सांची जियो सिंथेटिक प्राइवेट लिमिटेड है। इसके लिए अगर आप एक्सपीरियंस कैंडिडेट्स हो तो आपके लिए ये अच्छी रिक्रूटमेंट है। नेक्स्ट अगर आप fresher, ये मैं जो वीडियो लेके आई हूँ इसमें फ्रेशर्स के लिए भी अपॉर्चुनिटीज़ हैं और एक्सपीरियंस कैंडिडेट्स के लिए भी अपॉर्चुनिटीज़ हैं। आप बस इस वीडियो को देखो और शेयर करो ताकि हम भी मोटिवेट होकर आपको और से ज़्यादा से ज़्यादा आपको कंटेंट प्रोवाइड करते चलें। नेक्स्ट रिक्रूटमेंट जो है वो इंडियन रजिस्टर ऑफ शिपिंग की तरफ से है। इसके लिए B E B tech civil engineering चाहिए। अगर नेक्स्ट की बात करूँ तो central road research institute recruitment निकली हुई है, इसमें इनको बी ई बी टेक या डिग्री है अगर आपके पास तो वो इनको चाहिए। Next cubic engineer private limited है, इसके लिए अगर आप mechanical engineer हो, electrical engineer हो या civil engineer हो, तीनों के लिए इन्होंने वैकेंसी क्रिएट की हुई है। तो आप अगर इनमें से कोई भी इंजीनियर हो तो आप इस रिक्रूटमेंट के लिए अप्लाई कर सकते हो। नेक्स्ट अगर आपको गवर्नमेंट जॉब करनी है तो गवर्नमेंट इंडियन नेवी की तरफ से भी निकली हुई है।
ये जो है ये इसमें बी ई या बी टेक है अगर आपके पास तो इसके आपको रैंक काफ़ी अच्छा मिल जाएगा, सब लेफ्टिनेंट का रैंक है, वो वैकेंसी काफ़ी अच्छी है। नेक्स्ट के जी फाउंडेशंस लिमिटेड की तरफ से निकली हुई है, इसके लिए आपको जो जॉब स्पेसिफिकेशन जॉब डिटेलिंग है वो ड्राफ्ट्स पर्सन और जूनियर आर्किटेक्ट की रिक्रूटमेंट है। नेक्स्ट सेल रिक्रूटमेंट है, ये काफ़ी अच्छी वैकेंसी है सेल की। इसके लिए जो आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो डिप्लोमा इन civil engineering है। तो इस वीडियो में मैं अगर बात करूँ तो आपको एक्सपीरियंस कैंडिडेट्स के लिए भी जॉब मिल रही है, फ्रेशर्स के लिए मिल रही है और डिप्लोमा इंजीनियर्स के लिए भी जॉब मिल रही है। हर एक इंजीनियर के लिए, चाहे वो मैकेनिकल हो, सिविल हो, इलेक्ट्रिकल हो, कोई भी इंजीनियर हो, उसके लिए आपको यहाँ पे आपको एक ना एक जॉब मिल जाएगी। नेक्स्ट नीरी रिक्रूटमेंट निकली हुई है, नीरी कंपनी ने निकाली हुई है अपनी। अगर आपको एम टेक है, बी टेक है, बी ई है, कुछ भी है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। नेक्स्ट जो है वो श्रावंती ग्रुप रिक्रूटमेंट निकाली हुई है साइट इंजीनियर की। फिर जमंती ग्रुप ने निकाली हुई है जूनियर इंजीनियर की, इसके लिए आपको सैलरी दी हुई है fifteen thousand to eighteen thousand आपको सैलरी मिल जाएगी। Next I R class recruitment निकाली हुई, इसके लिए civil engineer की ज़रूरत है। Sun and black flowers construction recruitment निकाली हुई है, इसके लिए आपको ऑटो कैड आना चाहिए, अडोब और क्रिएटिव आना चाहिए। नेक्स्ट है आई सी आई रिक्रूटमेंट निकली हुई है, इसके लिए civil engineer की ज़रूरत है इनको on contract basis. K I O C L limited recruitment निकाली हुई है इन्होंने अपनी। फिर जी आर इंजीनियरिंग रिक्रूटमेंट निकाली हुई है इन्होंने। N C C limited recruitment निकाली हुई है आप, आपकी सुपरवाइज़र की कंट्रैक्ट बेसिस पे, इसमें आपको फ्रेशर्स हो, एक्सपीरियंस हो, दोनों अप्लाई कर सकते हो। नेक्स्ट सोलार एनर्जी कॉरपोरेशन ने निकाली अपनी सुपरवाइज़र की रिक्रूटमेंट निकाली हुई है। नेक्स्ट काफ़ी अच्छी वैकेंसी है, एल एन टी ने अपनी रिक्रूटमेंट निकाली हुई है, इसके लिए fresher वो अपॉइंट करना चाह रहे हैं। अगर आप फाइनल ईयर स्टूडेंट्स हो तब भी आप इनके लिए अप्लाई कर सकते हो। अगर आप ज़रूरी नहीं आपकी डिग्री कंप्लीट होगी, अगर आप फाइनल ईयर में हो इस टाइम तब भी आप इन रिक्रूटमेंट के लिए अप्लाई कर सकते हो। नेक्स्ट you I T group ने अपनी fresher की वैकेंसी निकाली हुई है, I F F C O Kandla ने निकाली हुई है। फिर reserve bank of India junior engineer की निकली हुई है, इसके लिए आपको एक्सपीरियंस की ज़रूरत है। फिर मगनरेगा ने निकाली हुई है, इसकी टेक्निकल असिस्टेंट की है। ऐसे ही काफ़ी ज़्यादा आपको वैकेंसीज, नंबर ऑफ़ वैकेंसीज मैं आपको इस वेबसाइट पे देने जा रही हूँ। ये नंबर ऑफ़ वैकेंसीज निकली हुई हैं जो कि अगर आप फिल करते हो तो आपको जॉब आपकी गारंटी है। तो इस वेबसाइट का जो लिंक है वो मैंने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, आप चाहे तो वहाँ पे क्लिक करके इन जॉब की पूरी की पूरी डिटेल्स पढ़ सकते हो। अगर आपको चाहिए कि मैं एक एक जॉब के बारे में खुद डिटेल में बताऊँ आपको, तो आप कमेंट सेक्शन में बता दीजिए, मैं उसका रिप्लाई का जॉब की स्पेसिफिकेशन और उसके डिटेलिंग के बारे में वीडियो बनाऊँगी। अगर आपको चाहिए तो मैं उसके बारे में बताऊँगी, अदरवाइज़ मैं इस वेबसाइट का लिंक तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे ही रही हूँ। इसमें आपको नंबर ऑफ़ वैकेंसीज मिल जाएंगी आपको। अगर आपके पास बी टेक है, एम टेक है, अगर आप डिप्लोमा होल्डर्स हो, एक्सपीरियंस है आपके पास या फ्रेशर्स हो, आपको हर एक रिक्रूटमेंट मिलेगी ही मिलेगी अपने एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के accordingly. So thank you everyone, please हमारे चैनल को लाइक कर दो, हमारे वीडियोस को शेयर करो, बेल आइकन को दबा दो। So thank you everyone.